चब से आफवा उड़ी कि वहाँ एलियन आये होंगे तब से लोग सेलफी लेने पहुच रहे हैं एलियन और पाताल का दुआर समेट बना 70 फीट गहरा गड़ा अब 120 फीट का हो चुका है रिपोर्ट देखिए बिकानेर जिले का सैजरासर गाउं एक ऐसा गाउं है जहां परसीद कुछ नहीं लेकिन यहां हुई एक भोगोली गट्टा ने देश भर में चर्चित कर दिया हम मौजूद हैं सैजरासर गाउं की उस जगह पर ये एक मेरे पिछे देख सकते हैं खेत के अंदर एक बड़ा गड़ा बनावा है यहां एक ऐसी गटना हुई कि करीबन दो बिगा जमीन के अंदर अचानक ही बड़ा गड़ा बन गया और यहां से निकलने वाली जो संप्रक सड़क हैं वो पूरी तरह से तूट गई वहीं जिला प्रशासन सहीत तमाम एजेंसिया हैं वो इस पर जो अनुसंदान कर रही हैं कि किस तरह से यह गटना हुई हैं और इसको लेकर लगातार यहां लोगों का पहुंचना भी जारी हैं इंडिया न्यूज की टीम यहां पहुंची हैं तो आज आपको इसी जगह की दूसरी बार ग्राउंड रिपोर्ट दिखाने का परियास करेंगे इंडिया न्यूज की टीम यहां पे मौजूद हैं यहां कुछ इस्तानिये लोग वजन परतिनीदी के आलावा बड़ी संक्या में लोग पहुंचे हैं इंसे बात करते हैं मुईपाल जी बताईए यह जो कटना हुई है यहां पर इसक्रेकी है यह 15 अपरेल को रातिरी में लगबग 2-3 बज़े अचानक मिट्टी जो दसी है लगबग एक डेड़ बीगा में मिट्टी दसी हुई है और इसके अभी जो भू विश्य सग्या आयों है अभी वह जांस कर रहे हैं अभी टीम आई है तीन दिन से रेगुलर जांस कर रही है यह जल्दी आपको बताएंगे किस घटना का कानन क्या रहा है जी बिलकुल हमारे साथ से जो इस्तानी जन पड़ती नहीं दिया है वैसा आप यहां के रहने वाले हैं पहले यहां को यह इसी घटना हुई कुछ यह पहले ऐसी घटना नहीं थी यह जो रोड है जो डानी वो पल अब बताएंगे जो यहां पर जो बड़ी संग्यम जैसे लोग पहुंच रहे हैं तो यह अफवाओं का दोर सबसे ज्यादा चल रहा है हमारा इंडिया नियूद का मकसद है किसी तरह की अफवा नहीं फैले परसासन है वह पूरी तरह से यहां सयोग कर रहा है तो यहां किस सार्ण हो यहां को यहां फैली यहां पर दो हो सकता है वह जियां खटो पड़ी टेम मैं घुझा में दसकार बिजली बाप पड़ी हो एक या मेल जोड हुजे बिंग बाद मेंगे माँ दो तीन साला हो दीरे-दीरे यह एक खड़ो पड़ गोर बिंगे माँबाद में बरसात के समय में यह पचास फूट के एरिया में दीरे-दीरे जमीन अंदर दसकन लागी आपने परसासन को क कोई जांच नहीं की परसासन के पानी इकटा होता था यहां पानी रोड गो सहरो पानी आगे रटा इकटा हो तो एक दमी लगातार पचास-पचास फूट गई यह एरिया कमा हमेसा थोड़ी कने पांच इंच दस जाती कने आदा इंच आमने आदा पूट दस जानी पूट अब आधा यहां जमी दस्ती आई ठेट तो यह जानी पूट गुजरुकों ने से बताया कि कोई जल सरो तालाब यह कुछ कुवा वगरा ऐसा कुछ राता इसा सुनने में तो नहीं आ रहा है हमारे गुजरुक तो इसी बात नहीं बता रहे है कि यहां कोई कुवा हुआ हु लेकिन आज की जगह हैं यहां सामें दोरो दिक है इंग पिछली साइड में जियां पुराने गायों की ठीक रहां सी चीजा है जाना उसका एठ कोई पुराणों गाम हुए है अब आई बुवी से सी यहां बता हुआ है कोई जल स्त्रोत हुए यह कोई कुवा है इं परकार क लोगों दोरा अफ़ा है जो फेलाई जा रही है इसको अफ़ा है कुड़ी बात है इलकुल हमारे जो यहां इस्तानी साथी हैं मनोज उनसे भी बात करेंगे जी केलास बिलकुल यह सहजरासर गाव है जो लूनकरंसर से 15 किलो मेटर दूर है और जिस सड़क पर हम अभी खड़े हैं यह सड़क लूनकरंसर और सहीत करीब बन दो दरजन गावों को जोड़ती है और इस गड़े के साथ इस जमीन दसने के साथ यह सड़क भी आप देख सकते हैं कि अंदर दसकी हलाएं कि हम इस से थोड़ा डिस्टेंस बनाये हैं क्योंकि परसास ने यहां दारा 144 लगा रखिया है उसकी पालना करते हुए आप 144 का जो क्राइटेरिया है उस हालां कि हम उससे बाहर हैं लेकिन फिर भी आपको दिखाना चाहूंगा कि यह देखिए कि जैसे इसके साथ ही यह सड़क भी अंदर दसकी आप देख सकते हैं कि लगबग देड़ सो दो सो फिट की दूरी तक यह सड़क दस चुकिया और ग्राम बंचायत ने उस और जहां गाडियां खड़ यहां टीमें अलग अलग टीमें आ रही है और जाच करने जो परकरिया है वो तेज की जा चुकिए परशासन दुआरा लगातार इस पर कारवाई की जारी है और जल्द ही जो भू सर्वेक्षन विभाग है अन्य विभाग है उनकी रिपोर्ट भी आमजन के सामने आ जाएगी और यहां जो इस्तानी परशासन है उनके दुआरा उमीद की जारी है कि जल्द ही यहां सड़का पूरा परियास किया जाएगा साथी मनोज के साथ इंडिया न्यूज बीकानेर